इस बार जो दिल्ली में मौनसून की स्थिती पिछले 40 सालों का रिकॉर्ड तूटा और इस बार दिल्ली में फ्लड जैसी सिचुवेशन आई तो इस बार जो डेंगी, मलेरिया और ऐसे वेक्टेबॉन डिजीजेज जो हर बार मौनसून में होती हैं थोड़ी सी उम्मीद्ती की कैसे जादा आएंगे पर नगर निगम और एमसीडी जो एमसीडी का पब्लिक हिल डिपार्टमेंट है पुरी तरह से तैयार है और जितने भी हमारे यहां के अधिकारी हैं, ओफिसेज हैं और जो एरिया विधानसभा में जितने भी मलेरिया इंस्पेक्टर्स हैं असिस्टन मलेरिया इंस्पेक्टर्स हैं, डीबीसी वरकर्स हैं, इन सब को भी निर्देश दे दी गया हैं कि घर घर जाकर वो लोगों में जागरुकता करें लोगों के घर अपना आईकार्ट दिखाते हुए जाएं, पानी की टेंकी चेक करें और गमले चेक करें अंदर पूरी ऐसी जगह देखें जहां पर मॉस्किटो ब्रीडिंग ना हो रही हों और ताकि जाजा जल बराव हैं, अंडर कंस्रक्शन साइट्स होती हैं, ऐसी जगह पर जो मॉस्किटो ब्रीडिंग के चांसे ज्यादा रहते हैं तो पूरा डेपार्टमेंट पूरी तरह से सतरक हैं और निर्देश दे दिये गए हैं, अक्टिवली पूरे दिली के एरियाज में काम करें हैं और एक खुशकबरी और है, जैसे कि अभी मानने मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल जी ने विछले हफते ही डेली गर्मन के जो हेल डेपार्टमेंट है और एमसीडी का पब्लिक हेल डेपार्टमेंट है, उनकी लीडरशिप के चैमेंशिप के अंडर मीटिंग हुई और उन्होंने निर्देश दिये कि कैसे हम इन केसे को कम से कम करें और क्या क्या प्रिकॉशन्स हम लोग कर सकते हैं और आज ही मैं आपको बता दूँ जो एमसीडी का जो पब्लिक हेल डेपार्टमेंट हैं, उन्होंने आज जो हमने डिसाइड किया था, डेपार्टमेंट ने जो बताया था कि जो ड्रोन के माधिम से जो आंटी लावा की जो स्प्रे हैं उनको एरियाज में किया जाएगा तो आज उस्मानपुर में उसका सक्सेस्फुल ट्राइल रहा और कल हम इसको ओफिशल तरीके से लॉंच करेंगे ताकि ऐसे एरियाज में जहां पर जो हमारे तेमसे दवाइका चिरिकावों